Hello friends, swagat hai aapka make anything पर। आज हम gwar fali ki testi सी sabji बना के तैयार करेंगे। Gwar fali ki sabji बनाने के लिए gwar fali को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। सूखने के बाद इसको आगे पीछे से कट कर लिया है और इसके साथ ही हम इसमें आलू डालेंगे। तो आलू को भी मैंने पीसेस में कट कर लिया है, साथ में ही थोड़ा सा लहसुन और प्याज को भी कट कर लिया है। अब हम थोड़ा सा घी लेंगे। घी के गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा डालेंगे। जैसे ही जीरा चटक जाएगा हम इसमें प्याज और लहसुन को डाल देंगे। प्याज और लहसुन को हम एक मिनट चला लेंगे, ज़्यादा हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है, सूखी सब्जी में बाद में भी भुन जाता है प्याज। और इसके साथ ही हम इसमें gwar ki fali और आलू डाल देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और ढक्कन लगा के पका लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। पानी ऐड नहीं करेंगे हम इसमें और एक बार बीच में हम इसको चला लेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी चिपके नहीं। पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना, इसको ढक्कन लगा के चार से पाँच मिनट में ही पक जाएगा। जैसे ही हमारे आलू सॉफ्ट हो जाएंगे हम इसमें मसाला डालेंगे। पहले हम मसाला नहीं डालेंगे, पहले मसाला डालने से हमारी सब्ज़ी में मसाला चिपक जाएगा सूखी सब्ज़ी में, इसलिए मसाला हम बाद में डालेंगे। एक मिनट में मसाले को भी भून लेंगे हम। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को हम हल्का कच्चा रखेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे, एक मिनट पका लेंगे और बस तैयार है हमारी सब्ज़ी। उसको हम रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बन, सब्जी बनती है इस तरीके से बनाने से। तो एंजॉय कीजिए आप इस सब्जी की रेसिपी को। Thanks for watching, take care.